आप भी एक यूटूबर हैं तो आपको TubeBuddy के बारे में पता होना चाहिए TubeBuddy एक YouTube में मैंने software है जहाँ पे आपको आपके चैनल के SEO पोजिशन बताता है आपको चैनल के रिक्मेंड करता है कि कैसे आपके चैनल ग्रो करना है सो TubeBuddy जब भी हम first time use करते हैं तो हमें starter plan मिलता है जिसमें बहुत कम ही feature हमें देखने को मिलता है सो उसका premium version यानि के pro version लेने के लिए हमें पैसा देना होता है आज की इस video मैं आपको बताने वाला हूँ कि बिल्कुल फिरी में आप lifetime के लिए प्रो वर्जन कैसे activate कर पाएंगे TubeBuddy एकाउंट में सो चले वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं दोस्तो मेरा ना मेरे ज़स्मोरे आप देख रहे हैं टेक YouTube चैनल अन्ज सो चले वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले बात कर ले कि TubeBuddy जो प्रोसस में बताने वाला हूं कम्पीटर को उपर बताने वाला हूं और TubeBuddy का extension आता है जिसे हर यूटूबर लगबग यूज करते हैं जो भी अपना चैनल को ग्रो करना चाहते हैं से लिए कम्पीटर स्क्रेंट प्ले चलते हैं और आपको बताते हैं आपको ट्यूबर लाइसेंस को लाइफ टेम के लिए एक्टिबेट करने के लिए आपको यह स्टेप फॉलो करना होगा जो मैं आपको इस वीडियो में अभी बताने वाला हूं सबसे पाहले आपको ट्यूबर डशेंस्टेंस करना ना मने अल्रेडि ट एंस्टॉल किया हूगा तो इसके बाद आपको अपने YouTube dashboard में जाना है यहां पर मैंने YouTube dashboard में चलाया उसके बाद यहां पर आपको मैं दिखाना चाहूंगा कि यहां पर करने के बाद इस icon पर आपको दिख रहा होगा license अभी starter है ठीक है तो यहां से सबसे पहले हम चलते हैं हमाई account और ट्यूबर्ड डाइस बोर्ड में न्यू टैप में उपिन करूंगा मैं यहां से लिख रहा है sign in to manage your account and license as well as to access advanced tools such as every test ठीक है sign in with google पर click कर देंगे हम उसके बाद यहां से हम login हो गए यहां से देख सकते हैं कि already मैंने channel add किया हुआ brief tag और यहां से जो इसका license है starter है यानि कि फिल्कुल free वाला है इस पर health report पर click करेंगे तो देख सकते हैं कि sorry in order to view your channel health report you must upgrade your license तो license upgrade करने के लिए यहां पर बोल रहा है तो license activate करने के लिए आपको सबसे पहले इस account को delete करना होगा इस account को delete करने के लिए आपको इस icon पर click करना होगा brief tag जो भी आपका profile है और यहां profile का एक option मिल जाएगा आपको इस पर click करना है और इसके बाद इस account को delete कर देना है yes delete my account यहां से देख सकते हैं कि your account has been deleted data removed यानि कि हमारा data already removed हो चुका है और अकाउंट भी लेट हो चुका है तो यहां से ट्यूबड़ी अब फिर से हमें ID बनाना होगा so without delete कि यह हम pro version को activate कर नहीं सकते थे इसलिए हमने अकाउंट को delete कर दिया है next step है फिर से हमें login करना होगा तो यहां से चलते हैं ट्यूबड़ी डॉट कॉम पर यहां से ट्यूबड़ी डॉट कॉम है इस पर यहां पर sign in का बटन इस पर click करेंगे और लिख रहा है sign in इंटू फिर से sign in टूप फिर से sign in क्रिट कर लिया यहां पर कोई भी चैनल अभी start यानि की add नहीं है तो चैनल को add करने के लिए add चैनल पर click करेंगे तो यहां पर add चैनल पर click करेंगे जिसी mail id से आपका यूटूब चैनल जिसी mail id को select कर लेंगे और यहां से आप देख सकते हैं कि tubebuddy want to access your account कौन कौन सा चीज आपका tubebuddy access कर रहे हैं यहां पर सब कुछ दिया हुआ है या privacy policy यह सारा कुछ आप रेट कर सकते हैं आप चाहे तो यहां से allow कर देंगा मैं simple ओके फिर से आप देख सकते हैं कि हमारा चैनल एड हो चुका है और license जो है starter है फिर से हमें activate करने के लिए tubebuddy यानि की pro version activate करने के लिए health report पे ही क्लिक करना होगा यहां पर click करने के पाद यहां से आपको यह green signal दिख रहा होगा good news your channel qualified free for three days trial hour pro license pro will get access this health report तो यहां से आपको start 14 दिन के लिए क्लिक कर देना है और यहां से आपका जो भी tubebuddy account हो आप 15 दिन के लिए pro version बन जाएगा यहां से देख सकते हैं कि license जो अब है हमारा pro है इस से अब हम बहुत सारा settings को use कर सकते हैं इस तरह से आप tubebuddy call lifetime के लिए अक्टिवेट कर सकते हैं अब बोल सकते हो कि lifetime के सब्सक्राइब कर सकते हैं आई हो पे वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कमेंट सेर करने पूर मत बुलिएगा और साथ में इसी तरह कंटेंट देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजिएगा यहाँ पे फिर से हम चलते हैं अपने यूटूब डैस्बोर्ड में और यहाँ से लोग इन करते हैं क्रोम एक्स्टेंशन में देख सकते हैं कि लाइसेंस स्टाटर था प्रो हो चुका है प्रो में यहाँ से बहुत सरा कुछ हम देख सकते हैं यहाँ पे वीडियो प्लो को पसंद्य होगा थैक्स फर वाचिंग दिस वीडियो